करणाटक विदान सभा चुनाओं में कॉंग्रेस ने भव्यजीत हासिल की अब कॉंग्रेस की शांदार जीत के पीछे कौन सी लोकल रण नितिकार की महनत रंग लाई क्या आप लोग सभाव में द्वारों की यचन प्रक्रिया के लिए कॉंग्रेस करेंगी सर्वे करणाटक विदान सभा चुनाओं में कॉंग्रेस की शांदार जीत के मद्दे नजर चुनावी रण नितिकार सुनिल कानुन गोलन की अहमत बढ़ गई है 2018 के विदान सभा चुनाओं में BJP के लिए काम करने वाले कानु गोलु को कानु गोलु की रण निति ने गणाटक की जीत में बहुत योगदान दिया कानु गोलु के पिछले आच महिनों में कानु गोलु की टीम द्वरा किये गए सर्वेक्षनों के आधार पर उमिद्वारों का चयन किया गया इस सर्वेक्षन के आधार पर सित्तेर हाट सीटों की पहचान की गई और इन सीटों पर आखिर भारती कॉंग्रेस कमिटी ने देश के विबिन नहिस्तों से पर्यवेक्षक अन्योगत किये इन में से कॉंग्रेस ने साहिट सीटों पर जीत हासिल की है और यही अंतर बना अब कॉंग्रेस इलेक्षन टास्क फोर्स सुनिल कानुन गोलू के फॉर्मूले के आधार पर दो हजार चौबिस के लोग सभा चुनाव के लिए उमिद्वारों का चायन करेगी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेतरुत्व में तीन सदस्य चैन समिती ने डीजीपी प्रविन्ट सूद का नाम तै किया है इस तीन सदस्य समिती में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, लोग सभा में विपक्ष के नेता अधिरंजन चौधरी और भारत के चीफ जस्टीस डीवाई चंद्रचूड शामिल है रिपोर्ट के मुताबिक कॉंग्रेस नेता अधिरंजन चौधरी ने प्रविन्ट सूद के नाम के आगे अपने विरोध का नौट भी दर्ज किया है क्योंकि वो उन अधिकारियों के पैनल में शामिल नहीं थे जिने पहले सीवियाई निर्देशक के पद के लिए शौट लिस्ट किया गया था रिपोर्ट के मुताबिक ये प्रक्रिया बहुत सरल नहीं रही है और समीती के सदस्य और लोगसभा में कॉंग्रेस के नेता अधिर रंजन चौधरी ने अपना विरोध दर्ज करवाया और प्रक्रिया को फिर से शुरू करने की मांग की है जीन तीन नामों को शॉर्ट लिस्ट किया गया उनमें करनाटका के पुलिस महानिर्देशक प्रविन्सूद मध्यप्रदेश के पुलिस महानिर्देशक सुधिर कुमार सकसेना और महानिर्देशक फायर सर्विस सिविल डिफेंस एंड होमगार्स ताज हसन शामिल है प्रविन्सूद 1986 बैच के IPS अधिकारी है और जनवरी 2020 में करनाटका के DGP बने थे इस साल मार्च में करनाटक कॉंग्रेस के नेता डिकेश यू कुमान ने प्रविन्सूद को अयोग्य कहते हुए उन्हें बीजेपी की कत पुतली बताया था रोस यूकरेन के बेच चल रहे संगर्ष में दोनों तरफ काफी नुकसान हो रहा है यह संगर्ष न जाने कहां जाकर रूकने का नाम लेगा इस बेच एक मीडिया रिपोर्ट में बताया कि शनिवार को यूकरेन की सीमा के पास दो रोसी लड़ाकु जेट और दो सैन हेलिकॉप्टर को मार गिराया है क्या है मामला आईए देखते हैं रोस की दो जेट्स और दो हेलिकॉप्टर को यूकरेन के बॉर्डर के पास मार गिराया गया है इनमें SU-34 फाइटर बंबर, SU-35 फाइटर जेट और दो MI-8 हेलिकॉप्टर सामिल है यह एटक यूकरेनी बॉर्डर से सटे ब्रांज के क्षित्र में हुआ चारो एरक्राफ्ट को एक साथ निशाना बनाया गया हालागी यूकरेन ने इस एटक की जिम्मेदारी नहीं ली है चारो एरक्राफ्ट एक रेडिंग पार्टी का हिस्सा थे और यूकरेन के चैरनी हाई क्षित्र में मिसाइल और बंब एटक के लिए जा रहे थे रिपोर्ट के मुताबिक इस एटक में चार क्रू मेंबर्स की मौत हो गई है रुसी स्टेट मीडिया एजनसी टास ने भी एक आपात कालिन सिवा के अधिकारी के हवाले से कहा एक रुसी हलिकॉप्टर के इंजन में आग लगने के कारण यह ब्रांस के क्षित्र में दुरगटना ग्रस्त हो गया हाला कि इसमें एटक या सुखोई फाइटर जेट का कोई जिक्र नहीं किया गया रुस पर एटक को लेकर शनिवार को राश्रपती जैलेंसकी ने कहा हमारी सेना इसकी तयारी में जूटी हुई है हम बहुत जल्द रुस पर जवाबी कालिवाही की शुरुवात करेंगे हम जीत पर विश्वास रखते हैं और इसके लिए हम हर जरूरी कदम उठाएंगे ब्यूरो रिपोर्ट जी एस्ट वी वोकल जो मौहलक शेत्र में आतंक वादियों ने नागरी कोग का निशाना बनाया ये लोग उस समय नदी के किनारे खेती कर रहे थे हमले के बाद स्थिती का जाइजा लेते हुवे मनने वालों की संख्या 33 बताई गई खेतों में काम कर रहे किसानों पर बरसाई गोलिया 33 की मौत बरफिला फासों में आतंकी हमला की घटना आईए देखते हैं पच्चिमी आफरिकी देश बुरकिना फासों के बावकल डू मोहन क्षेत्र में सनिवार 13 मैं को किसानों पर हमला वरों ने हमला किया इस हमले में 33 लोगों की मौत हो गई है इस बात की जानकारी बोकल डू मोहन क्षेत्र के गवन्नन ने दी इस साल मार्च महिने के बाद से पच्चिमी बोकल डू मोहन क्षेत्र के कुछ हिसों में आपात काल की स्तिती बनी हुई है बोकल डू मोहन क्षेत्र में आतंक वादियों ने नागरिकों को निसान बनाया उस समय लोग नदी के किनारे खेती कर रहे थे अमले के बाद स्तिति का जाईजा लेते हुए मन्ने वालों की संख्या 33 बताई गई है स्थानिय सुत्रों ने कहा कि हमलावर मोटर साइकल पर आये थे उनके पास खतरनाख हतियार थे जिससे उन्होंने आते ही अंता धुद फाइरिंग शुरू कर दी थी बुर्किन फासो में साल 2022 में दो बार सैन्य तक्ता पलट हुआ था वही साल 2015 में माली से आये जिहादी विद्रों से जुम रहा है NGO के एक रिपोर्ट के मुताबिक सरकार और विद्रोयों के हिंसा में 10 हजार से अधिक लोग मारे गये है इस दोरान 20 लाख जितने लोग एक जगह से दूसरे जगह पर जा चुके है